राष्ट्रीय परिदृश्य में महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख रहे थे हम इस पुस्तक के, तो ये दो भागों में रहेगा राष्ट्रीय, बाकी सब भाग जो है अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य हो गया, पुरस्कार हो गया, आर्थिकी हो गई, नवनियुक्ति हो गई, चर्चित व्यक्ति हो गए, ठीक है, विभिन्न सम्मेलन हो गए, आयोजन हो गए, ये सब, और साइंस टेक हो गया, ये सभी एक एक वीडियो में हो जाए क्योंकि छोटा छोटा पोर्शन है उसका। ये एक बड़ा पोर्शन था इसलिए दो वीडियो में हो रहा है, ठीक है। तो पार्ट टू है ये राष्ट्रीय परिदृश्य का, इन दोनों को मिला करके हम दे देंगे। प्लेलिस्ट में आपको सभी वीडियोस मिल जाएँगी, पीडीएफ इसकी हम दे देंगे अपने चैनल पे, आप लोग देख लीजिएगा चाहे तो। परीक्षा खबरी पढ़े हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा क्योंकि सब रिवीजन हो जाएगा आपका। 16 अगस्त से 2 सितंबर 2023 के मध्य जी ट्वेंटी फ़िल्म महोत्सव नई दिल्ली में आयोजित किया गया। प्रसिद्ध फ़िल्म निर्देशक सत्यजीत रे की कालजयी कृति पाथेर पंचाली महोत्सव की उद्घाटन फ़िल्म रही। ये दोनों ही सत्य हैं, ठीक है। ठीक पहले जी ट्वेंटी सम्मेलन के 16 अगस्त से 2 सितंबर के मध्य जी ट्वेंटी फ़िल्म महोत्सव नई दिल्ली में आयोजित किया गया। प्रसिद्ध फ़िल्म निर्देशक सत्यजीत रे की कालजयी कृति पाथेर पंचाली का महोत्सव में उद्घाटन की से शुरू किया गया। इस फ़िल्म से उद्घाटन हुआ महोत्सव का, तो दोनों ही राइट आंसर हैं। इंडिया इंटरनेशनल सेंटर और विदेश मंत्रालय के जी ट्वेंटी सचिवालय ने इसका उद्घाटन किया था, इसका आयोजन किया था। प्रसिद्ध अभिनेता विक्टर बनर्जी और भारत के जी ट्वेंटी शेरपा, ये पूछ सकता है शेरपा कौन थे, तो अमिताभ कांत थे। इन दोनों ने महोत्सव का शुभारंभ किया था, ठीक है। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अधिनियम 2023, यहाँ पे प्रश्न हमने नहीं लिया क्योंकि प्रश्न का उतना महत्व नहीं था, लेकिन इस अधिनियम का जरूर महत्व है। 7 अगस्त को राज्यसभा से, फिर आ, उसके पहले 3 अगस्त को लोकसभा से पारित हुआ था, अर्थात पहले लोकसभा से पारित हुआ था। राष्ट्रपति की सहमति इसको 11 अगस्त 2023 को मिली थी। संशोधन किसमें होता है, तो ये विधेयक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार संशोधन अधिनियम दो हजार उन्नीस सौ इक्यानवे में संशोधन का प्रावधान करती है। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यह किसे अधिकार देती है, अगर पूछा जाए, अधिकारियों के कार्यों, नियमों और सेवा की अन्य शर्तों सहित राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की सरकार के मामलों के संबंध में, तो ये केंद्र सरकार को अधिकार देती है। इसमें राष्ट्रीय राजधानी सिविल सेवा प्राधिकरण के गठन का प्रावधान किया गया है। इस प्राधिकरण में शामिल कौन-कौन होगा, तो दिल्ली के मुख्यमंत्री, दिल्ली के मुख्य सचिव और दिल्ली के प्रथम गृह सचिव ठीक है, किसमें? प्राधिकरण में। प्राधिकरण का कार्य क्या होगा? उपराज्यपाल को सिफारिश देना किस मामले में? अधिकारियों के ट्रांसफ़र, नियुक्तियों और जो भी अनुशासनात्मक कार्रवाइयाँ होती हैं उन मामलों में। अगस्त 2023 में एनसीईआरटी द्वारा पाठ्यक्रम संशोधन के लिए किसकी अध्यक्षता में एक 19 सदस्यीय पैनल का गठन किया गया है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो ये महेश चंद्र पंत की अध्यक्षता में 19 सदस्यीय पैनल का गठन किया गया है। ठीक है, किसके द्वारा किया गया है? तो एनसीईआरटी के द्वारा किया गया है। किसकी अध्यक्षता में किया गया है? तो महेश चंद्र पंत, जो कि National Institute of Educational Planning and Administration NIEPA के चांसलर हैं। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक 2023 ये बहुत महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में शिक्षा संबंधी जितनी भर्तियाँ होंगी, प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षा तक, वो सभी इस आयोग के माध्यम से कराई जाएँगी। बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न बन सकता है, यहाँ से कोई भी पॉइंट उठा करके पूछ देंगे। तो एक अगस्त की डेट बहुत महत्वपूर्ण है, जब मंत्रिमंडल ने जो विधेयक का प्रारूप था उसको अनुमोदित कर दिया। इसके साथ ही रास्ता साफ हो गया था इसके गठन का, क्योंकि विधेयक बहुमत में है सरकार तो कोई प्रेशर नहीं था। तो पहला वाला सही है, एक अगस्त 2023 को मंत्रिमंडल ने सहमति दी थी उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक 2023 को। इस विधेयक में राज्य में शिक्षकों की भर्ती के लिए विभिन्न स्तरों पर उत्तर प्रदेश शिक्षा चयन आयोग का गठन किए जाने का प्रावधान है, ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा है, आयोग में राज्य सरकार द्वारा नियुक्त एक अध्यक्ष और 12 सदस्य होंगे, कुल 13 सदस्यीय आयोग होगा, ये भी बिल्कुल सही है। आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष तक होगा, ये गलत है। आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले पूर्ण हो जाए वो होगा। इसके अलावा एक और प्रतिबंध है कि कोई भी अध्यक्ष है या सदस्य है केवल दो बार ही चुना जा सकता है। कितनी बार बन सकता है कोई व्यक्ति अध्यक्ष या सदस्य? केवल दो बार, उससे ज्यादा बार नहीं बन सकता है। तो एक नियमित निगमित निकाय होगा ये, पहली बात। प्रयागराज में मुख्यालय होगा, केवल दो बार वो आपने देख लिया तीनों पॉइंट। आयोग के व्यय का भार का वहन कौन करेगा? तो सरकार द्वारा अनुदान जो प्राप्ति होगी उससे, और आयोग की अपनी प्राप्तियों से, फॉर्म आदि बहुत सारे तरीके होते हैं तो उससे, ठीक है। आयोग के प्रभावी हो जाने पर कौन-कौन से आयोग विघटित हो जाएँगे, कौन-कौन से बोर्ड? तो उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का विघटन हो जाएगा, ठीक है। इसकी प्रक्रिया शुरू हो गई है, बहुत जल्द आयोग को अपना पहला अध्यक्ष मिल जाएगा। विज्ञापन अभी हाल ही में आया था।
उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग अधिनियम 1980, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बयासी और उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग विधेयक 2019, ये तीनों ही निरसित हो जाएँगे। ध्यान रखिएगा कौन कौन निरसित हो जाएँगे, पूछ सकता है कौन कौन निरसित होंगे इसके प्रभावी हो जाने पर। जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण संशोधन अधिनियम 2023 के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण संशोधन अधिनियम 2023 के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न तो नहीं है, लेकिन इसके दो पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण हैं कि 11 अगस्त 2023 को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई। जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में संशोधन करता है, ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है। दूसरा जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो यह है कि इसमें आधार नंबर देना आवश्यक है, आवश्यक नहीं है इसमें लिखा है, ये वाला गलत है, लेकिन इस विधेयक के अनुसार जन्म पंजीकरण के दौरान माता-पिता या अभिभावक का आधार नंबर देना आवश्यक है, आवश्यक नहीं है कह रहा है इसमें, आवश्यक है होगा, ठीक है। किसमें संशोधन करेगा तो जन्म और मृत्यु रजिस्ट्रीकरण अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में, ये दो महत्वपूर्ण है। इसमें एक रजिस्ट्रार जनरल का प्रावधान किया गया है, महापंजीयक की नियुक्ति का प्रावधान किया है, जो कि पंजीकृत जन्म और मृत्यु का एक राष्ट्रीय डेटाबेस तैयार करेगा। 12 अगस्त 2023 को राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत संविधान अनुसूचित जातियाँ आदेश संशोधन अधिनियम 2023 में, चूँकि राष्ट्रपति को शक्ति प्राप्त है अनुसूचित जाति में किसी जाति को जोड़ने का, ये बात, ये प्रश्न भी आता है आपके संविधान से। किस राज्य में महर, महारा, मेहरा, मेहर और महरा समुदायों को अनुसूचित जातियों की सूची में शामिल करने का प्रावधान किया गया है? तो ये सभी छत्तीसगढ़ की जातियाँ हैं, ठीक है, छत्तीसगढ़ की महर, महारा, मेहरा, मेहर और महरा। मिशन अमृत सरोवर के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? मिशन अमृत सरोवर जो कि अमृत भारत मिशन के तहत जो अमृत आज़ादी का अमृत महोत्सव था, सॉरी आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया मनाया जा रहा था, तो गाँव में जो जल की उपलब्धता है सुनिश्चित कराने के लिए इस योजना की शुरुआत हुई थी। इसमें जो प्राथमिकता थी वो ऐसे सरोवर और तालाबों को पुनर्निर्मित, पुनरुद्धार करने की जो बंद हो गए हैं या फिर किसी कारणवश जो है उनका भराव हो गया है, ठीक, अर्थात वो संचालित नहीं है।
तो ऐसे का पुनरुद्धार करना ताकि जल की उपलब्धता पुनः सुनिश्चित कराई जा सके गाँवों में विशेष करके। तो मिशन अमृत सरोवर के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है पूछ रहा है। अगस्त 2023 में ग्रामीण विकास मंत्रालय ने इस मिशन की प्रगति के विषय में जानकारी प्रदान की। तो अभी हाल ही में अगस्त में जानकारी प्रदान की है, सही है। दूसरा है, यह मिशन 20 अप्रैल 2021 को शुरू किया गया था। ये गलत है क्योंकि ये 2022 में शुरू किया गया था, मिशन अमृत सरोवर। तीसरा है, इस मिशन के तहत अगस्त 2023 तक पहचाने गए एक लाख बारह हजार दो सौ सतहत्तर अमृत सरोवरों में से इक्यासी हजार चार सौ पच्चीस अमृत सरोवरों का निर्माण कार्य प्रारंभ किया गया है। इस मिशन के तहत कई राज्यों ने प्रति जिले में पचहत्तर अमृत सरोवरों के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में सराहनीय प्रगति की है, जिसमें जम्मू कश्मीर काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। उत्तर प्रदेश ने भी काफी अच्छा प्रदर्शन किया है इसमें। उत्तर प्रदेश के रामपुर जिले से प्रारंभ भी हुई थी ये योजना। तो मिशन के कार्यान्वयन के संबंध में जानकारी अगस्त 2023 में हाल ही में ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा दी गई। ये योजना या ये मिशन शुरू किया गया था 24 अप्रैल 2022 को भारत की आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में। मिशन का लक्ष्य क्या है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में जल संकट की समस्या को दूर करने के लिए भारत के प्रत्येक जिले में कम से कम मिनिमम 75 अमृत सरोवरों का निर्माण पुनरुद्धार करना। तो यहीं पर कम से कम की जगह केवल हो जाएगा या फिर मात्र 75 इस तरीके से देगा तो गलत हो जाएगा। तो कम से कम 75 अमृत सरोवरों का निर्माण और पुनरुद्धार करना है एक जिले में। मिशन के कार्यान्वयन में सक्रिय योगदान आठ केंद्रीय मंत्रालयों और विभागों का है। ये कौन-कौन से विभाग और मंत्रालय हैं? तो ग्रामीण विकास विभाग, भूमि संसाधन विभाग, पेयजल और स्वच्छता विभाग, जल संसाधन विभाग, पंचायती राज मंत्रालय, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, रेल मंत्रालय और सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय। तो इतने मंत्रालय और विभाग कुल कितने? आठ। मिशन का तकनीकी भागीदार कौन है? तो भास्कराचार्य राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुप्रयोग और भू सूचना विज्ञान संस्थान, ये इसका तकनीकी भागीदार है। अगस्त 2023 में उन्मेष, हमने आपको अभी हाल ही में बताया था ना उन्मेष और उत्कर्ष के बारे में, तो अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो ये हुआ है दोस्तों भोपाल में। ठीक है, उन्मेष और उत्कर्ष दो कार्यक्रम हुए थे यहाँ पर। उत्कर्ष जो है आदिवासियों से संबंधित था, उन्मेष अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव 2023 था। ये दोनों ही आयोजन भोपाल में हुए थे।
तो अंतर्राष्ट्रीय साहित्य महोत्सव 2023 का आयोजन, जिसका नाम उन्मेष था, भोपाल, मध्य प्रदेश में 3 से 6 अगस्त 2023 के मध्य किया गया। संस्कृति मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा साहित्य अकेडमी और संगीत नाटक अकेडमी के सहयोग से ये आयोजन कराया गया। उद्घाटन किसने किया? महत्वपूर्ण है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने। इसके साथ ही यहाँ लोक और जनजातीय कला महोत्सव उत्कर्ष का भी आयोजन किया गया। तो ये लोक और जनजाति कला महोत्सव था, उत्कर्ष का आयोजन भी यहाँ पर किया गया। अगस्त 2023 में जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो ये हुआ गांधीनगर, गुजरात में। ठीक, जी ट्वेंटी एम्पावर शिखर सम्मेलन महिलाओं के सशक्तिकरण से संबंधित विषय पर यह सम्मेलन हुआ था। आ सकता है गुजरात की राजधानी गांधीनगर में हुआ था ये। अगस्त 2023 में ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, साइंस टेक से भी ये संबंधित है। अगस्त 2023 में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने magnetic resonance imaging MRI scanner को लॉन्च किया। यह स्कैनर जैव प्रौद्योगिकी विभाग के राष्ट्रीय बायोफार्मा मिशन के अंतर्गत किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो ये अपने आप में एक फैक्ट है। किसने लॉन्च किया ये भी अपने आप में फैक्ट है। कहाँ पर लॉन्च किया गया? तो नई दिल्ली में लॉन्च किया गया, ध्यान रखिएगा। तो ये सी वाला राइट आंसर है, Voxel Grids Innovations Private Limited. किसके द्वारा विकसित किया गया है? Voxel Grids Innovations Private Limited के द्वारा। तो 1 अगस्त 2023 को नई दिल्ली में केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा अगली पीढ़ी का magnetic resonance imaging MRI scanner launch किया गया। इसकी विशेषता क्या है? तो भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित अगली पीढ़ी का एमआरआई स्कैनर है। लागत प्रभावी है, कम लागत का, कम भार वाला, अत्यधिक तीव्र हाई स्पीड वाला यह एमआरआई स्कैनर है। अगस्त 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देश भर के 508 railway स्टेशनों के पुनर्विकास की आधारशिला रखी। उत्तर प्रदेश के कितने railway स्टेशन अमृत स्टेशन के रूप में विकसित किए जाएँगे? तो सर्वाधिक उत्तर प्रदेश के ही हैं। कितने हैं? 55 कुल हैं। ठीक है, 55 और उत्तर प्रदेश और राजस्थान दोनों के सर्वाधिक हैं, पचपन पचपन। ठीक, इसके बारे में ये प्रश्न याद रखिए। इसमें क्या याद रखने वाली बात है, जो प्रश्न आपको फंसा सकता हो ये है कि कहाँ पर कितने स्टेशनों का पुनरुद्धार किया जाएगा। तो ये सब आप पूरा हो सके तो रट लीजिए, प्रश्न आ सकता है यहाँ से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से पुनर्विकास की आधारशिला रखी इनके 6 अगस्त 2023 को।
लागत राशि कितनी होगी इनकी? चौबीस हज़ार चार सौ सत्तर करोड़ रुपए से अधिक। 508 जो ये स्टेशन है, इनका विस्तार 27 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में है। इन्हें पुनर्विकसित किया जाएगा अमृत भारत स्टेशन योजना के तहत। उत्तर प्रदेश के 55, राजस्थान के 55, बिहार के उनचास, महाराष्ट्र के चौवालीस, पश्चिम बंगाल के सैंतीस, मध्य प्रदेश के चौंतीस, असम के बत्तीस, उड़ीसा के पच्चीस, पंजाब के बाईस, गुजरात के इक्कीस, तेलंगाना के इक्कीस, झारखंड के बीस, आंध्र प्रदेश के अठारह, तमिलनाडु के अठारह, हरियाणा के पंद्रह और कर्नाटक के तेरह स्टेशनों का इसमें पुनरुद्धार किया जाएगा। चलचित्र अधिनियम 2023 के स्टेशन के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो चलचित्र संशोधन अधिनियम 2023 इसको 31 जुलाई 2023 को लोकसभा से पारित किया गया। जो महत्वपूर्ण बात है इसमें, पहली बात कि यह चलचित्र अधिनियम उन्नीस सौ बावन में संशोधन करता है, चौवन में नहीं। तो उन्नीस सौ बावन में संशोधन करता है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि इस अधिनियम में पायरेसी की श्रेणी में आने वाली फ़िल्मों की अनधिकृत रिकॉर्डिंग तथा उनके प्रदर्शन पर रोक लगाने का प्रावधान है। दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि अधिनियम में केंद्रीय फ़िल्म प्रमाणन बोर्ड के प्रमाण पत्रों की सर्वकालिक वैधता के लिए अधिनियम में केवल 10 वर्षों के लिए प्रमाण पत्र की वैधता पर प्रतिबंध हटाए जाने का प्रावधान किया गया है। कितने वर्षों के लिए? 10 वर्षों के लिए। अगस्त 2023 में प्रधानमंत्री गतिशक्ति के अंतर्गत तिरपनवीं राष्ट्रीय योजना समूह की बैठक हुई। इस बैठक के संबंध में विकल्प में से कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो यह बैठक 9 अगस्त 2023 को नई दिल्ली में आयोजित हुई, सही है। इस बैठक की अध्यक्षता लॉजिस्टिक उद्योग संवर्धन और आंतरिक व्यापार विभाग की विशेष सचिव सुमिता डावरा ने की, ये भी बिल्कुल सही है। अध्यक्षता किसने की पूछता ही है। दूसरा है, बैठक में छह परियोजनाओं का मूल्यांकन किया गया, ये भी बिल्कुल सही है। इन छह परियोजनाओं में तीन पत्तन पोत परिवहन एवं जलमार्ग मंत्रालय से, तीन सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय संबंधित हैं, ये गलत है। चर्चा में रहा था, पूछ सकता है, तीन रेल मंत्रालय संबंधित था और तीन सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय से छह परियोजनाओं का मूल्यांकन किया गया। तो तिरपनवीं राष्ट्रीय योजना समूह की बैठक 9 अगस्त को नई दिल्ली में आयोजित हुई। इसकी अध्यक्षता बैठक की सुमिता डावरा ने की। छह परियोजनाओं में कौन कौन सम्मिलित हैं देख लीजिए। 2 अगस्त 2023 को किस राज्य में अमृत वृक्ष आंदोलन काफी चर्चा में रहा था? अमृत वृक्ष आंदोलन एक करोड़ पेड़ लगाने का, वृक्ष लगाने का ये अभियान था। कहाँ का? असम का था। Guinness book of world record में इसके कई कार्यक्रमों ने अपना हिस्सा बनाया, अपना जगह बनाया है। हाल ही में ये चर्चा भी हुई थी, हमने परीक्षा खबरी में की थी। तो असम की ये योजना है।
संत शिरोमणि गुरुदेव श्री रविदास जी स्मारक के संबंध में इसमें एक बात ध्यान रखिएगा, मैं भी पूछ ले कि अमृत वृक्ष आंदोलन या पोर्टल ऐप पर पंजीकृत लोगों द्वारा पौधे लगाते हुए जियो टैग तस्वीर को ऐप पर अपलोड करने पर पात्र व्यक्ति के बैंक खाते में राज्य सरकार ने सौ रुपए की राशि जमा की। इससे प्रोत्साहन मिला लोगों को पेड़ लगाने के लिए। दूसरी कि यदि 17 सितंबर को लगाया गया पौधा तीन वर्ष तक सुरक्षित रहता है तो संबंधित व्यक्ति को राज्य सरकार अतिरिक्त दो सौ रुपए भी प्रदान करेगी। आप मुख्य परीक्षा के दृष्टि से भी ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा। इसमें क्या था, पहल का लक्ष्य क्या था? 17 सितंबर 2023 को एक दिन में विभिन्न क्षेत्रों के व्यक्तियों द्वारा राज्य भर में कुल एक करोड़ या 10 मिलियन व्यावसायिक रूप से व्यवहार्य पौधे लगाने का लक्ष्य रखा गया था। ठीक है। संत शिरोमणि गुरुदेव श्री रविदास जी स्मारक के संबंध में विकल्प में कौन सा सत्य सही नहीं, तथ्य सही नहीं है? तो ये केवल इतना याद रखिएगा पहली वाली लाइन कि इसका जो स्मारक का उद्घाटन किया, कहाँ आधारशिला रखी, कहाँ पर रखी, तो मध्य प्रदेश सागर जिले में रखी है। किसने? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। इतना ही याद रखने वाली बात है, बाकी इसकी कोई महत्वपूर्ण बात इतनी नहीं है। अगस्त 2023 में असम मंत्रिमंडल द्वारा राज्य में चार नए जिलों और इक्यासी उप जिलों के गठन को मंजूरी प्रदान की गई है। गठित किए जाने वाले चार नए जिले में विकल्प में से कौन सा जिला शामिल नहीं है? विकल्प में आसान दे दिया गया है, कठिन दे सकता है तो फंस जाएँगे। कार्बी आंगलोंग जिला तो पहले से ही जिला है वहां का। होजाई, विश्वनाथ और बजाली ये तीन जिले हैं। कुल चार जिले नए होंगे। कौन कौन? होजाई, विश्वनाथ, तामुलपुर और बजाली। अब कुल 35 जिले हो जाएंगे असम में। ठीक है। तो राज्य में परिसीमन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद मंत्रिमंडल की सौवीं बैठक में यह फैसला लिया गया। 11 अगस्त 2023 को one district one product ODOP वाल का शुभारंभ किसने किया? तो ये चरणजीत सिंह ने किया ओडीओपी वाल का शुभारंभ। ग्रामीण विकास मंत्रालय भारत सरकार में ग्रामीण आजीविका के अपर सचिव हैं चरणजीत सिंह, इन्होंने इसका शुभारंभ किया। मेरा गांव मेरी धरोहर परियोजना के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो मेरा गांव मेरी धरोहर परियोजना का शुभारंभ केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने किया, जो सहकारिता और गृह राज्य गृह मंत्री हैं भारत सरकार के, बिल्कुल सही है। यह परियोजना आजादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में राष्ट्रीय सांस्कृतिक मानचित्रण मिशन के अंतर्गत शुरू की गई है, यह भी बिल्कुल सही है। इस परियोजना को संस्कृति मंत्रालय द्वारा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के समन्वय से शुरू किया गया है, यह भी बिल्कुल सही है। इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य भारत के साढ़े सात लाख गांवों का सांस्कृतिक मानचित्रण करना है, यही गलत है, साढ़े सात नहीं बल्कि छह दशमलव पांच लाख गांवों का। तो ये प्रश्न आ सकता है, टेक्निकल पॉइंट है ये।
27 जुलाई 2023 को मेरी गाँव मेरी धरोहर परियोजना का शुभारंभ केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री अमित शाह ने किया। आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में राष्ट्रीय सांस्कृतिक मानचित्रण मिशन के अंतर्गत इसका शुभारंभ किया गया है। भारत के साढ़े छह लाख गाँवों का सांस्कृतिक मानचित्रण करना इसका मुख्य उद्देश्य है। अभी राजस्थान न्यूनतम आय गारंटी विधेयक 2023 काफ़ी चर्चा में रहा। ठीक है, ये राजस्थान विधानसभा द्वारा 21 जुलाई 2023 को पारित हुआ। इसके तहत जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि प्रदेश के सभी शहरी और ग्रामीण परिवारों को 125 दिन की रोज़गार की गारंटी दी जाएगी। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजनाओं के तहत वृद्धजन, दिव्यांगजन, विधवाओं एवं एकल महिलाओं को, जो अकेली महिलाएँ हैं, प्रति माह न्यूनतम एक हज़ार रुपए की पेंशन की गारंटी दी गई है। तो सामाजिक सुरक्षा पेंशन में प्रतिवर्ष अपने आप पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी, जुलाई में पाँच प्रतिशत की और जनवरी में दस प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी। तो कानून बनाकर इस तरह की सामाजिक सुरक्षा की गारंटी देने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य हो गया है। जुलाई 2023 में अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ। अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 प्रगति मैदान नई दिल्ली में। उद्घाटन किसने किया? प्रधानमंत्री मोदी ने। यह कार्यक्रम राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की तीसरी वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित किया गया था। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने PM school for rising India योजना, पीएम श्री योजना के अंतर्गत धनराशि की कैसरी किस्त जारी की, पहली किस्त जारी की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फ्रांस की आधिकारिक यात्रा से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। वह 13 से 14 जुलाई 2023 के मध्य फ्रांस की आधिकारिक यात्रा पर रहे थे। ये मोदी की, प्रधानमंत्री मोदी की छठी फ्रांस यात्रा थी एज अ प्राइम मिनिस्टर, याद रखिएगा ये चीज पूछ सकता है। उनकी यह यात्रा भारत फ्रांस रणनीतिक भागीदारी की स्थापना के 20वीं वर्षगांठ के अवसर पर हुई। तो उन्नीस सौ पंचानवे से जोड़ लीजिए, ये उन्नीस सौ तिरानवे या पंचानवे नहीं सॉरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में शुरू हुई थी रणनीतिक भागीदारी भारत और फ्रांस की आधिकारिक रूप से। अगर जोड़िए तो 25 वर्ष हो जाते हैं कुल, बीस, बीसवीं नहीं थी बल्कि 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर यह यात्रा हुई थी। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया। तो पहला और तीसरा सही है, इसका राइट आंसर ए होगा। ठीक है, इसके बारे में अन्य जानकारियाँ भी देख लेते हैं। तेरह जुलाई, तेरह चौदह जुलाई 2023 को प्रधानमंत्री फ्रांस की आधिकारिक यात्रा पर रहे। किसके निमंत्रण पर गए थे? तो निश्चित रूप से वहाँ के राष्ट्रपति एमेनुअल मैक्रो के निमंत्रण पे। भारत फ्रांस रणनीतिक भागीदारी की स्थापना की 25वीं वर्षगांठ के अवसर पर गए थे। प्रधानमंत्री की यह छठी फ्रांस यात्रा थी। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत और फ्रांस ने अपने राजनयिक संबंधों को आगे बढ़ाते हुए रणनीतिक भागीदारी का दर्जा प्रदान किया। गौरतलब है कि दोनों देशों के बीच राजनयिक संबंधों की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी। 13 जुलाई 2023 को भारतीय प्रधानमंत्री एवं फ्रांस के प्रधानमंत्री के मध्य द्विपक्षीय बैठक आयोजित हुई। इसके, इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री ने फ्रांस की प्रधानमंत्री एलिजाबेथ बोर्न से मुलाकात की, फ्रांस की सीनेट के अध्यक्ष जेरार्ड लॉर्सर से मुलाकात की और फ्रांस की प्रसिद्ध योग शिक्षिका चार्लोट चोपिन से मुलाकात की। तीनों ही महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पेरिस स्थित एलिसी पैलेस में, एलिसी पैलेस कहाँ स्थित है? पेरिस में। यहाँ पर फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने 14 जुलाई 2023 को फ्रांस के राष्ट्रीय दिवस बैस्टिल डे के अवसर पर पेरिस में आयोजित समारोह में, जो बैस्टिल डे परेड था, मुख्य अतिथि के रूप में भाग लिया। गौरतलब है कि प्रतिवर्ष 14 जुलाई को बैस्टिल पर हुए हमले की वर्षगांठ को ही फ्रांस के राष्ट्रीय दिवस के रूप में, बैस्टिल डे के रूप में मनाया जाता है। दक्षिण एशिया का पहला regional centre for species survival किस देश में स्थापित किया जाएगा? अभी हाल ही में हमने चर्चा की थी, तो ये भारत में स्थापित किया जाएगा। दक्षिण एशिया का पहला regional centre for species survival होगा ये। आईयूसीएन ssc और भारतीय वन्यजीव ट्रस्ट ने इसके लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। यह विश्व का दसवां और दक्षिण एशिया में अपनी तरह का पहला केंद्र होगा। उल्लास मोबाइल एप्लीकेशन ऐप का संबंध शिक्षा से है। इस योजना का उद्घाटन राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की तीसरी वर्षगांठ पर किया गया है। दोनों ही कथन सत्य हैं। उल्लास का पूरा नाम understanding life long learning for all in society है, बिल्कुल सही है। एप्लीकेशन का नाम उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम, ये पूरा नाम है, ये भी बिल्कुल सही है। तो चारों ही कथन सही है इसके। यहाँ से प्रश्न आ सकता है, दूसरे तरीके से पूछेगा, वन लाइनर टाइप से पूछ सकता है, लेकिन आएगा। तो जुलाई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की उपस्थिति में अखिल भारतीय शिक्षा समागम 2023 के दौरान भारत मंडपम प्रगति मैदान नई दिल्ली में उल्लास नव भारत साक्षरता कार्यक्रम का उद्घाटन हुआ।
इसके साथ ही ये मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया। केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा ये योजना प्रारंभ की गई। इसका उद्देश्य एक व्यापक शिक्षण पारिस्थितिकी तंत्र बनाकर भारत में शिक्षा और साक्षरता में क्रांति लाना है। उल्लास का पूर्ण रूप understanding life long learning for all in society है। स्लोगन इसका है जन जन साक्षर। बुनियादी साक्षरता तक सार्वभौमिक पहुँच को बढ़ावा देने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुरूप है ये। <clears throat> ठीक है तो इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। जुलाई 2023 में किसकी अध्यक्षता में अन्य पिछड़े वर्गों के उपवर्गीकरण के मूल्यांकन के लिए गठित आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंपी है? तो ओबीसी के उपवर्गीकरण के मूल्यांकन के लिए न्यायमूर्ति जी रोहिणी की अध्यक्षता में आयोग बना था। ये दिल्ली हाई कोर्ट की पूर्व मुख्य न्यायाधीश थी न्यायमूर्ति जी रोहिणी। रिपोर्ट सौंपी कब? तो ये सौंपी है 31 जुलाई 2023 को। जुलाई 2023 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सीकर, राजस्थान में शिलान्यास और राष्ट्र को समर्पित विभिन्न विकास परियोजनाओं के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो प्रधानमंत्री ने कितने पीएम किसान समृद्धि केंद्रों को राष्ट्र को समर्पित किया? तो एक दशमलव पच्चीस लाख, एक लाख पच्चीस हजार से अधिक प्रधानमंत्री किसान समृद्ध केंद्रों को राष्ट्र को समर्पित किया। बिल्कुल सही है। उन्होंने सल्फर के साथ लेपित यूरिया की एक नई किस्म यूरिया एस लॉन्च किया। ये गलत है। क्या बताया था हमने? यूरिया गोल्ड बताया था ना, तो यूरिया गोल्ड थी न कि यूरिया एस, तो बी वाला ही गलत है। बाकी प्रधानमंत्री ने पाँच नए मेडिकल कॉलेजों का उद्घाटन किया, सात मेडिकल कॉलेजों का शिलान्यास किया। तो ये इतना महत्व का नहीं है, राजस्थान जो पीएससी दे रहे हैं उनके महत्व का है, दोनों ही सही हैं। तो यूरिया गोल्ड नाम है ना कि यूरिया एस, यही वाला गलत है, यही राइट आंसर होगा। 2 जून 2023 को उड़ीसा के बालासोर जिले में स्थित किस रेलवे स्टेशन के पास भीषण रेल दुर्घटना हुई? कोरोमंडल वाला जो टकरा गया था, एक मालगाड़ी और दो सवारी गाड़ियाँ तक टकरा गई थी, काफी लोग, काफी बड़ा हादसा था वो। तो ये था बहानगा बाजरा बाजार रेलवे स्टेशन, उड़ीसा के बालासोर जिले में ये रेलवे स्टेशन स्थित है, बहानगा बाजार रेलवे स्टेशन। हाल ही में पंद्रहवां आदिवासी युवा आदान प्रदान कार्यक्रम 2023 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये मुंबई में आयोजित हुआ, पंद्रहवां आदिवासी युवा आदान प्रदान कार्यक्रम 2023। अक्टूबर 2023 में दक्षिण पूर्व एशिया के लिए डब्ल्यू एच ओ की क्षेत्रीय समिति का छिहत्तरवां सत्र कहाँ आयोजित हुआ? तो ये नई दिल्ली में आयोजित हुआ, इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। छिहत्तरवां सत्र था।
WHO के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस एधनोम गेब्रेयसस ने इस सत्र में वर्चुअली भाग लिया। ठीक है, आए नहीं थे, वर्चुअली भाग लिया था। इस अवसर <clears throat> इस अवसर पर केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया को सर्वसम्मति से इस सत्र का अध्यक्ष चुना गया। तो ये थे राष्ट्रीय परिदृश्य, दोनों वीडियो मिलाकर देख लीजिएगा, मैं कंबाइन करके भी बाद में दे दूँगा। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य करा देंगे, जल्दी जल्दी ये पुस्तक भी समाप्त करवा देंगे ताकि आपका रिवीजन भी हो जाए, कॉन्फिडेंस भी आएगा कि जो कुछ आपने पढ़ा है परीक्षा खबरी में वो सारी चीज़ें, सारी महत्वपूर्ण चीज़ें इसमें भी आपको मिल रही हैं। तो इस तरीके से तैयारी को अपने मजबूत रखिए। कुल मिलाकर के मैंने कहा है पहले से ही, परीक्षा खबरी पढ़ते जा रहे हैं तो कोई भी किताब ऐसी नहीं जो परीक्षा खबरी की खबरों को कवर कर पाए। अब तो लोग नकल भी करने लगे हैं। आपको पता होगा कई मैगजीन्स हूबहू परीक्षा खबरी को छाप रहे हैं। कोई बात नहीं है, आप तक वो चीज़ पहुंच रही है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई समस्या नहीं है। कोई भी कहीं से दे, आपका लाभ होना चाहिए। ठीक है, आप हमारे तक आ रहे हैं तो आपका यहाँ से तो लाभ निश्चित ही है। अगर कोई और भी लाभ दे रहा है तो उससे मुझे कोई आ, मतलब शिकायत नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद।